जय हिंद मेरे फौजी भाइयों, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज़ है। आपका आर्मी का एग्ज़ाम जो है वो मान के चलना भाई, एक महीने के अंदर आपको एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। डेढ़ महीने के अंदर आपके आर्मी का एग्ज़ाम जो है वो होने का बहुत ज़्यादा चांस है, मैंने खबर लिया है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो है, अब से मैं आज एक तारीख है, यानी कि एक तारीख से लगातार मैं आपका क्लास लूँगा, आप सभी लोगों का मैं खुद क्लास लूँगा और हर एक सिलेबस वाइज मैं आपको पढ़ाऊंगा। पहले तो मैं आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कराऊंगा, फिर आपका उस सिलेबस वाइज आप लोगों का टेस्ट लूँगा, फिर सिलेबस वाइज टेस्ट लेने के बाद आपका 50 क्वेश्चन का MODEL TEST PAPER लूँगा, जिस हिसाब से इंडियन आर्मी के एग्जाम में होता है, 15 GK, 15 जनरल साइंस, 15 मैथ और 5 रीजनिंग। उसके बाद सारा कुछ मैं रिवाइज करवाऊंगा। फिर आप सभी बंदे को जो है वो PDF में दूंगा, मेरा मेन जो PDF है सारा कुछ मैं दूंगा बिल्कुल फ्री में मेरे भाई। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, एक महीना बस मेरे भाई मेरे साथ रह के देखो, आप सभी को फौजी बनाने का जिम्मेदारी मेरा है। बस आप सभी बंदे जो है वो एक महीने मेरे साथ रहो, ध्यान से जिस हिसाब से मैं पढ़ाऊंगा बस उस हिसाब से पढ़ते जाओ, जो जो मैं मटेरियल दूंगा उसको बस आप पढ़ते जाओ, एक्स्ट्रा पढ़ने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है मेरे भाई। 100% मैं लिख के देता हूँ, आज का एक तारीख है, आपका जब एग्ज़ाम होगा 45 प्लस अगर आपको मेरे क्लास और PDF से ना मिले मेरे भाई तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा मेरे दोस्त, ऐसा गारंटी के साथ। क्योंकि हर बार जितने बार भी इंडियन आर्मी के एग्ज़ाम में आया है, आपका फौजी भाई का जो सजेशन है, जो मटेरियल दिया है, वहाँ से भाई 48 क्वेश्चन के ज़्यादा ही लगा है हर बार, ठीक है। फिर भी मैं कम करके बोल रहा हूँ, 45 प्लस तो 100% आएगा, ठीक है। ज़्यादा आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं जिस हिसाब से पढ़ाता हूँ बस एक महीना मेरे साथ ईमानदारी से पढ़ के देखो, ठीक है। और आज का सेशन तो कमाल का होगा, क्योंकि आज मैं लेके जो आया हूँ वो BERHAMPORE ARO 2020 का ORIGINAL QUESTION PAPER जो आपके आर्मी के एग्जाम में हुआ था। आप यहाँ से टेस्ट लगा के देख सकते हो कि आपका कितना बनता है। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, मैं जिस हिसाब से करवाता हूँ बिल्कुल सेम लेवल का क्वेश्चन आता है मेरे भाई, ठीक है। तो आज हम ORIGINAL QUESTION PAPER BERHAMPORE ARO 2020 का करेंगे। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि famous Kamakhya Devi temple is located in which state, यानी कि प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है आपको बताना है। तो होगा भाई आसाम में स्थित होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा एक नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who is considered the main promote of Marxism, यानी कि मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है। तो ये होगा भाई कार्ल मार्क्स को, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा दो नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है the highest non military gallantry award, तो नॉन मिलिट्री गैलेंट्री अवार्ड जो हाईएस्ट है वो परमवीर चक्र होगा, यानी कि ऑप्शन सी होगा। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि मतलब परमवीर चक्र जो है वो पहला पुरस्कार किसको मिला था? तो फर्स्ट परमवीर चक्र जो मिला था वो मेजर सोमनाथ शर्मा को मिला था। बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो चार नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चार नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the capital of Himachal Pradesh. जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ, आपका भारत के अंदर जितने राज्य है उनके राजधानी पढ़ना बेहद जरूरी है। खास करके नॉर्थ ईस्ट के राज्य के राजधानी जो है वो इंडियन आर्मी के एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी जो होता है वो शिमला होता है और देहरादून जो होता है वो उत्तराखंड का होता है, ठीक है। यानी कि चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो बढ़ते हैं पाँच नंबर क्वेश्चन की ओर। पाँच नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who said Swaraj is my birth right, यानी कि Swaraj is my birth right किसने कहा था आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो बाल गंगाधर तिलक होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा पाँच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी कि छः नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is the headquarter of International Cricket Council located, यानी कि क्रिकेट, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। बहुत सारे बंदे इस क्वेश्चन में भाई लंदन या मेलबोर्न करते हैं, पर ये नहीं होगा, दुबई होता है। राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो 2012 की ओलंपिक जो है वो कहाँ खेला गया था, वो लंदन में खेला गया था, ठीक है, इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन पूछा है the Indian Institute of Science is located at, यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। भारतीय विज्ञान संस्था कहाँ स्थित है, तो ये होगा भाई बेंगलुरु में स्थित होगा, ठीक है। और बेंगलुरु जो है वो कर्नाटका का राजधानी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, इंडिया गेट जो है वो दिल्ली में स्थित है और गेटवे ऑफ इंडिया जो है ये मुंबई में स्थित है। दोनों में कंफ्यूज बहुत बंदे कर देते हैं। तो गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो मुंबई में है और इंडिया गेट जो है वो दिल्ली में है, ठीक है। और कोलकाता में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, हुगली किस नदी, मतलब हुगली नदी के किनारे कौन सा शहर बसा है, तो वो होगा कोलकाता होगा। और कोलकाता में सबसे इंपॉर्टेंट आर्मी के एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि विक्टोरिया, विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है, तो होगा भाई कोलकाता में स्थित होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि in the third battle of Panipat Maratha was defend by, यानी कि पानीपत के तीसरा लड़ाठा मराठा किस, मतलब किसके बीच हुआ था आपको बताना है। तो मराठा और अमजद शाह अब्दुल्ली, यानी कि ऑप्शन बी होगा आठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि हु रोट रामायण ग्रंथ, यानी कि रामायण ग्रंथ जो है वो किसने लिखा था आपको बताना है। तो रामायण ग्रंथ जो होगा वो वाल्मीकि ने लिखा था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और एक चीज़ बोल दूँ, कालिदास ने जो लिखा था वो मेघदूता रघुवंशा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मेघदूता और रघुवंशा जो है वो भाई कालिदास ने लिखा था, ये रट लेना मेरे भाई, ठीक है, बहुत बार इंडिया में के एग्जाम में पूछा जाता है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who मतलब who appoint the governor of the Indian state, यानी कि इंडियन स्टेट का गवर्नर को जो है कौन करता है, तो होगा भाई प्रेसिडेंट, यानी कि ऑप्शन डी होगा दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। भारतीय राज्य की राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, तो भारतीय राज्य मतलब राज्य की राज्यपाल को जो होगा वो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति नियुक्त करता है, ठीक है। इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा है beside India, Pakistan and Sri Lanka which which other Asian country has the rupee as its currency, यानी कि भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा और कौन सा एशियाई देश है जिसका मुद्रा रुपया है, आपको बताना है। तो देखो भारत का तो रुपया है आपको पता है, पाकिस्तान का भी रुपया होता है, श्रीलंका के भी रुपया होता है और नेपाल का भी रुपया होता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन भी होगा इस क्वेश्चन का right answer. Very very important question है, इसको सारा को आप रट लेना है, ठीक है। तो बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who composite the famous song Saare Jahan Se Accha, यानी कि प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा किसने लिखा है, तो होगा भाई मोहम्मद इकबाल ने लिखा था, ठीक है। यानी कि ऑप्शन भी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और जनगण मन जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। और भारत के अंदर ही नहीं एशिया के अंदर फर्स्ट नोबेल पुरस्कार लेने वाला व्यक्ति जो है वो भी रविंद्रनाथ टैगोर होगा, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who founded Mughal dynasty in India, यानी कि मुगल का, मुगल साम्राज्य का पहला स्थापना किसने किया था आपको बताना है भारत के अंदर, तो होगा भाई बाबर ने किया था, ठीक है। और लास्ट साम्राज्य मतलब लास्ट जो था वो भाई कौन था, बहादुर शाह जफर, दूसरा बहादुर शाह जफर, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन की। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि who who wrote the Holy Gita, मतलब होली ग्रंथा गीता, यानी कि प्रसिद्ध मतलब पवित्र ग्रंथा गीता किसने लिखा था आपको बताना है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is the sun temple located, यानी कि सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो सूर्य मंदिर जो है वो कोणार्क में स्थित है, कोणार्क जो है वो उड़ीसा के अंदर आता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो इसी के साथ हमारा जीके का पार्ट खत्म होता है। अब बढ़ते हैं हम जनरल साइंस की ओर, ठीक है। तो जनरल साइंस का पहला क्वेश्चन यानी कि सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि haemoglobin in the blood is a complex protein rich in, यानी कि भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सीधा सा क्वेश्चन पूछा है कि हीमोग्लोबिन में कौन सा पाया जाता है, कौन सा धातु पाया जाता है, तो हीमोग्लोबिन में जो होता है वो आयरन यानी कि लोहा पाया जाता है। तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। और सारा PDF जो है मेरे अंदर, मेरे भी मतलब PDF के अंदर एक ही जगह पे, मतलब कौन सा विटामिन क्या होता है, हर चीज़ एक ही, कौन सा मंदिर है किस राज्य में है, जितना भी मंदिर है और किस राज्य में स्थित है, एक ही जगह पे आपको मिलेगा। तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको मैं सारा सामान जो है वो फ्री में प्रोवाइड करूंगा। बस आप मेरे साथ एक महीना रह के देखो भाई, टोटल जिम्मेदारी मेरा होगा आपको फौजी बनाने का। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि भाई आप जब हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलोगे तभी आपका क्लास नहीं छूटेगा। अगर आपने क्लास मिस कर दोगे तो मुश्किल होगा मेरे भाई, हर एक क्लास अटेंड करना जरूरी है। तो इसलिए बोलता हूँ सब्सक्राइब कर लो और बाजू में जो बेल आइकन है उसको दबा के ऑल पे सिलेक्ट कर देना मेरे भाई, ठीक है। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following gas is not a noble gas, यानी कि निम्न में से कौन सा जो है वो नोबेल गैस नहीं है आपको बताना है, ठीक है। देखो नोबेल गैस जो होता है मैं वो आपको बता देता है, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये नोबेल गैस होता है। यानी कि ऑक्सीजन जो है ये नोबेल गैस नहीं है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम अठारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अठारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which vitamin gives strength to bone, यानी कि किस विटामिन जो है और हड्डी को मजबूत करता है, तो होगा भाई विटामिन डी, यानी कि ऑप्शन बी होगा अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम उन्नीस नंबर क्वेश्चन की ओर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is the heaviest, यानी कि निम्न में से कौन सा जो है वो भारी किरण है आपको बताना है। तो भारी किरण जो होगा वो अल्फा रे होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा 19 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं 20 नंबर क्वेश्चन की ओर। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, 20 नंबर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह से चीज़ को आपको रट लेना है मेरे भाई, जिनको नहीं आता वो रट लेना, ठीक है। बीसीजी टीका जो है वो होगा ऑप्शन बी। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ मेरे भाई, अभी मेरा व्यूज़ जो है थोड़ा डाउन चल रहा है, क्योंकि मैं बहुत दिन से क्लास नहीं ले रहा था, इसलिए व्यूज़ थोड़ा डाउन है। तो आप सभी बंदो थोड़ा मोटिवेट कर दो मेरे को, तो ज़्यादा व्यूज़ होगा तो मुझे पढ़ाने में भी मज़ा आएगा, तो ज़्यादा मैं स्टडी करूँगा और भी ज़्यादा आपको अच्छा अच्छा नॉलेज दे पाऊँगा। क्योंकि भाई मैं फ़ौज का ड्यूटी भी करता हूँ, इसलिए टाइम मेरे को थोड़ा कम मिलता है मेरे भाई। तो आप थोड़ा एक एक शेयर कर देना, ज़्यादा नहीं मैं बोलूँगा, हर एक बंदा एक एक शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ और उनको बोलना भाई थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब कर ले मेरे भाई, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा मैं वीडियो बना पाऊंगा क्योंकि मोटिवेट मिलेगा, ठीक है। तो 20 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए होगा। तो बढ़ते हैं हम 21 नंबर क्वेश्चन की ओर। 21 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि chemical formula of laughing gas is, यानी कि हंसने वाला गैस का रासायनिक सूत्र क्या है, तो होगा भाई एन टू ओ होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और एसिड रेन किसके कारण होता है, एस ओ टू और एन ओ टू के कारण एसिड रेन होता है। बहुत सारे बंदे जो है इसमें कंफ्यूज कर देता है, इवन खुद मैंने ही इस क्वेश्चन पे कंफ्यूज किया था जब मेरा एग्ज़ाम हुआ था, तब भी यही क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसमें मैं भी गलत करके आया था मेरे भाई। तो आपको अच्छे से रटना है मेरे, मतलब मैं अपने जज्बात से बताता हूँ, मेरे मतलब अपने एक्सपीरियंस से बताता हूँ कि कौन सा क्वेश्चन आपको कंफ्यूज हो सकता है, क्योंकि वो भाई मैं फेस करके आ रखा हूँ, ठीक है। तो मेरे को थोड़ा ज़्यादा नॉलेज है दूसरे बंदों से, क्योंकि भाई मैं खुद आर्मी के एग्ज़ाम दे के आया हूँ, खुद भर्ती हुआ हूँ, फर्स्ट चांस में हुआ हूँ। तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका फौजी भाई आपके साथ है। बस मैं जिस हिसाब से गाइड कर रहा हूँ उस हिसाब से आप पढ़ते जाओ, आपको कोई नहीं रोक सकता मेरे भाई फौजी बनने से, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is an important metal use with iron of Iron to product stainless steel, यानी कि निम्न में से कौन सा धातु जो होता है वो स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन सी क्रोमियम होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी होगा बाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर। तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which instrument is use to, मतलब देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आपको इस तरह का क्वेश्चन जो है वो याद करना चाहिए। किस तरह का मैं बता देता हूँ। जो देखो, जो आपको बताता है सिंपल माइक्रोस्कोप में कौन सा लेंस लगता है, गाड़ी के हेडलाइट में कौन सा लेंस लगता है, ठीक है, उत्तल लेंस, अवतल लेंस, ये सारा आपको थोड़ा बहुत कौन से लेंस किसमें लगता है ये आपको याद करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही होता है, ठीक है, लेंस से, ठीक है। तो तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो टेलीस्कोप होगा, यानी कि ऑप्शन ए होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि blood is purified in which part of body, यानी कि मनुष्य के शरीर के किस अंग में रक्त की शुद्धि किया जाता है, तो होगा भाई ऑप्शन बी किडनी होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो किडनी होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा चौबीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन की ओर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि ब्रास यानी कि पीतल में कौन क्या क्या शामिल होता है आपको बताना है। तो पीतल में जो होता है वो कॉपर और जिंक होता है, ठीक है, यानी कि कांसार और जिंक होता है, यानी कि ऑप्शन सी होगा पच्चीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम छब्बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन आपको भी आना चाहिए। क्वेश्चन ये पूछा है कि what material is use in the मतलब मैन्युफैक्चर ऑफ लेड पेंसिल, यानी कि लेड पेंसिल बनाने के लिए कौन तरह किस तरह का पदार्थ का उपयोग किया जाता है, तो ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना, यानी कि ऑप्शन सी होगा छब्बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। और एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरा वीडियो जो है मैं आठ बजे डालता हूँ लाइव, आप लोग कितने बजे चाहते हो आप मेरे को कमेंट करके बताना। हर एक बंदे भाई प्लीज़ कमेंट करो, आठ बजे चाहिए शाम को कि साढ़े आठ चाहिए कि नौ चाहिए कि साढ़े नौ चाहिए या आठ पंद्रह पे चाहिए, जिसको जिस टाइम पे चाहिए आप मेरे को टाइम भाई कमेंट करो, मैं हर एक बंदे को देखूंगा, उस हिसाब से मैं भाई सिलेक्ट करूंगा कि किस टाइम पे लाइव क्लास होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको आठ बजे चाहिए तब भी आप लिखो कि सर हमें आठ बजे चाहिए, ठीक है। तो देखो छब्बीस नंबर क्वेश्चन का तो हो गया। तो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि देखो Mendeleev periodic table is based on, यानी कि मेंडेलीव का पीरियोडिक टेबल जो है वो किसके आधार, किसके ऊपर आधार है, तो होगा भाई एटॉमिक नंबर, यानी कि परमाणु संख्या के ऊपर आधारित है, यानी कि ऑप्शन भी होगा सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पूछा है melting point of melting point of ice is, यानी कि बर्फ़ का गलनांक क्या डैश है आपको बताना है। तो बर्फ़ का गलनांक जो होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, और बर्फ़ बर्फ़ का जो मतलब बॉइलिंग पॉइंट होता है, स्फुटनांक जो होता है वो हंड्रेड डिग्री यानी कि सौ डिग्री सेल्सियस होता है।
तो और माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस और माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट दोनों भाई बराबर होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। तो उनचालीस, उनतीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is a major compound of biogas, यानी कि निम्न में से कौन सा जो है वो बायोगैस का मेजर कंपाउंड है, तो होगा भाई ऑप्शन डी मीथेन होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना, यानी कि ऑप्शन डी होगा उनतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम तीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि orange is a rich source of vitamin, यानी कि ऑरेंज किस विटामिन का मुख्य मतलब किस विटामिन में ज़्यादा पाया जाता है, तो ऑरेंज जो होगा वो विटामिन सी में पाया जाता है। और आप सारे इस चार्ट में देख सकते हो, एक साइड हिंदी इंग्लिश दोनों साइड में कर दिया, किस विटामिन में कौन सा चीज़ रहता है और किसके मतलब देखो किसके कारण कौन सा रोग भी होता है वो भी मैं डाल दिया एक ही चीज़ में। सारा कुछ मेरे PDF में ऐसे रहेगा, आपको बस एक चीज़ खोलना है, विटामिन खोलना है, विटामिन से सारा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। घबराने की ज़रूरत नहीं मेरे भाई, आप इस फौजी भाई के साथ एक महीना रह के देखो, आपको बिल्कुल सुधार देंगे हम, फौज की वर्दी दिला के रहेंगे। बस सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को, क्योंकि आप रहोगे हर वीडियो पढ़ोगे तभी आप फौजी बनोगे। फौज का वर्दी पहनना इतना आसान नहीं होता मेरे भाई, ठीक है। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं, कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और हर रोज़ मैं वीडियो चलाऊंगा, हर एक बंदा से रिक्वेस्ट करूंगा एक एक शेयर कर दो मेरे दोस्त, हर एक बंदा एक एक शेयर करो और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको फौजी बनना है मेरे दोस्त, ठीक है। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं, कल मिल जाएंगे पक्का शाम आठ बजे। और हर एक बंदा कमेंट करना मत भूलना कि आपको किस टाइम वीडियो चाहिए। जय हिंद, जय भारत।